प्रतिक वर्स एक दिन जनता कर्फ्यू डे और एक दिन सोशल डे के रुप में मनाया जाना चाहिए मेरे इस सोच के उपर मैं थोड़ा प्रकाश जाननी की कोशिश करूँगा इस वीडियो में नमस्क्राप नाम जैशिराम, स्वागे थे आपका एक और वीडियो में आज 22 मार्च है और आज भारत में जनता कर्फ्यू लगा हुआ है और सारे लोग अपने घरों के अंदर अपनी दिन चर्या को ब्यतीत कर रहे हैं हालांकि ये एक बहुत ही भयावा घटना के बाद हुई है जिसका खत्रा पूरे विश्व पे मंदर आया हुआ है जिससे पूरा विश्व अच्छूता नहीं है लेकिन ऐसे में मैं घर पे था और मेरे अंदर एक विचार उत्पन हुआ कि क्यों ना ये दिन प्रतीक वर्ष एक बार मनाया जाए जब सारे लोग अपने घरों के अंदर हो कोई भी बाहर ना निकले अपने परिवार को वक्त दे अपने आपको वक्त दे कितना ज़्यादा अच्छा होगा और ये दे जनता कर्फ्यू डे के रूप में मनाया जाएगा जैसा कि हमारे प्राइम मिनिश्टर जी ने कहा कि जनता के द्वारा जनता के उपर लगाया गया कर्फ्यू तो साल में एक दिन मनाया जाना चाहिए जो ऐसा होना चाहिए मेरा ये विचार है और इसके अलावा एक दिन ऐसा होना चाहिए जिसे हम सोशल डे यानि कि समाजिक दिवस के रूप में मनाएं समाजिक दिवस के उपरांते ये होगा कि पूरे इंटरनेट पे रोक लग जाएगी पूरे भारत में कोई भी सोशल मीडिया नहीं यूज कर पाएगा और किसी भी प्रकार की इंटरनेट की गतिविदियो को अंजाम नहीं दे पाएगा हलंकि अभी ये विचार मन में जरूर आएगा कि अगर एक दिन के लिए इंटरनेट बंद कर दिया जाए तो बहुत सारी काम रुख जाएंगी अगर एक दिन इंटरनेट दिवस के रूप में मनाया जा रहा है तो हमें पता होगा हम उस चीज के लिए पहले से ही तयार होंगे कि इस दिन इंटरनेट बंद होने वाला है पूरा सोशल मीडिया बंद होने वाला है तो उस चीज के लिए हम पहले से अपने आपको प्रिप अब ही मैं घर पे था और मेरे मन में ये प्रश्न उत्पन हुआ कि ऐसा जरूर होना चाहिए और फिर मैंने आप लोगों के समख्ष हालांकि 20-50 लोग इस वीडियो को देखेंगे पर मुझे लगता है कि आप भी इस बात से अपने आपको रिलेट कर पाएंगे कि ऐसा होना च हाश्टेग सोशल डे और हाश्टेग जनता कर्फ्यू डे पर अपने विचार जरूर व्यक्त करें और मुझे पॉस्टनली ऐसा लगता है कि ये दो दिवस ऐसे मनाय जाना चाहिए